आप सभी को नमस्ते। आज की इस नई video में हम बात करेंगे यरूशलेम के बारे में। तो दोस्तों, video को अपना दिल से प्यार दे। धन्यवाद। एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें जिससे हमें एक फिर से नई video बनाने में खुशी हो। जय हिंद।
मध्य पूर्व का यह ऐतिहासिक शहर यहूदी, ईसाई और muslim धर्म के लोगों के लिए महत्वपूर्ण सभा स्थल है। फिलिस्तीन इसे अपनी राजधानी बनाना चाहता है, जबकि इजरायल भी इसे अपनी राजधानी मानता है। गाजा पट्टी और रामल्ला फिलिस्तीनी muslim समुदायों के घर हैं, जो यरूशलेम को इजरायली कब्जे से आज़ाद कराने की चाहत रखते हैं। प्रारंभ में इजराइल का प्राचीन साम्राज्य दस यहूदी जनजातियों से बना था। हज़रत मूसा ने यरूशलेम में अपनी जनजातियां स्थापित की। राजाओं डेविड और सोलोमन के शासनकाल के बाद बेबीलोनियों और ईरानियों ने इस स्थान पर कब्जा कर लिया। इस्लाम के उद्भव के साथ मुसलमानों ने इस क्षेत्र पर लंबे समय तक शासन किया, जबकि यहूदी आबादी को विस्थापन की घटनाओं का सामना करना पड़ा। क्रॉस युद्ध क्या होता है? धर्मयुद्ध या क्रॉस युद्ध ईसाई धर्म की रक्षा के उद्देश्य से लड़े गए संघर्षों को संदर्भित करता है। एक हज़ार पचानवे से एक हज़ार दो सौ इक्यानवे के बीच हुए धर्मयुद्धों में ईसाइयों ने पवित्र भूमि फिलिस्तीन और विशेष रूप से यरूशलेम में यीशु की कब्र पर कब्जा करने के लिए सात युद्ध लड़े। इस दौरान सलाउद्दीन और रिचर्ड के बीच कई लड़ाइयाँ लड़ी गईं और ईसाई तीर्थयात्रियों की सुरक्षा के लिए नाइट टेम्पलर का उदय हुआ। इन संघर्षों को सेवन क्रुक्स युद्ध के रूप में भी जाना जाता है। इस समय के दौरान इस्लामिक सेना ने इस क्षेत्र पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था। यरूशलेम, जिसे हिब्रू में यरूशलाइम और अरबी में अल-कुद्स कहा जाता है, इजराइल का सबसे बड़ा और ऐतिहासिक शहर है। यह इजराइल के चार प्रमुख क्षेत्रों में से एक है और इसकी राजधानी माने जाने पर बहस चल रही है, जबकि वर्तमान में तेल अवीव राजधानी है। यह शहर जॉर्डन की सीमा के करीब है और भूमध्य सागर और मृत सागर के बीच स्थित है। यरूशलेम धार्मिक और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जिसमें 1204 आराधनालय, एक सौ अट्ठावन चर्च और तिहत्तर मस्जिदें हैं। जैतून पर्वत से यरूशलेम का दृश्य अद्भुत है, जिसमें प्राचीन दीवारें और गुंबद शामिल हैं। शहर की जनसंख्या में 75 परसेंट यहूदी, 15 परसेंट muslim और 10 परसेंट अन्य धर्मों के अनुयायी शामिल हैं। हिब्रू यहाँ की आधिकारिक भाषा है, जबकि अरबी और अंग्रेजी भी बोली जाती है। यरूशलेम का पुराना और नया हिस्सा अपनी सांस्कृतिक विविधता और धार्मिक महत्व के साथ विश्वभर के लोगों को आकर्षित करता है।
गाइस video कैसी लगी आपको लाइक करिए सब्सक्राइब जरूर करिए। मैं Yadav ji knowledge trick पर हमेशा इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।